मधु मक्खी और चिरिया एक समय की बात है कि एक चिरिया एक पेल की डाल पर बैठी थी उसी समय एक मधु मक्खी पानी में गिर गई चिरिया ने उसे दूबते देखकर एक पत्ता तोड़कर पानी में डाल दिया दूबती हुई मधुमक्खी ने पत्ता देखा और उस पर बैठ गई कुछ समय बैठे रहने पर जब उसकी पंख सुक गए तब वह उल गई इस प्रकार उसकी दूबने से जान बच गई कुछ दिनों के बाद उस जंगल में एक शिकारी आया उसने उसी चिर्या को पेड पर बैठे हुए देखा और उसका शिकार करने की सोची और निशाना साधने लगा चिर्या को शिकारी का पता नहीं था वह बेखबर बैठी थी मधुमक्खी ने खत्रे को समझ लिया उसने तुरंथी शिकारी के डंट मार दिया जिससे शिकारी का निशाना चूप गया और चिरिया की जान बच गई शिक्षा भलाई का फल भला ही मिलता है तो दोस्तों इस कहानी से आपको क्या सीख मिली है कमेंट करके जरूर बताना कहानी अच्छी लगी तो लाइक और शेर जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें वीडियो पूरा देखने के लिए धन्यवाद